नमस्कार, Ajayastromoneyguru में आप सभी का स्वागत है। मैं हूं आप सभी के साथ दीक्षा। Ajayastromoneyguru से आप सभी से मुखातिब होती हूं। आज की तारीख है पंद्रह जून, वार है गुरुवार। हम बात करेंगे आज के शो में गेहूं समाचारों के बारे में। अमेरिकी कृषि विभाग की गुरुवार की साप्ताहिक निर्यात बिक्री रिपोर्ट से आगे रॉयटर्स द्वारा सर्वेक्षण किए गए विशेषज्ञों ने उम्मीद की थी कि सरकार आठ जून को सप्ताह में दो लाख से लेकर पैंतालीस लाख मीट्रिक टन अमेरिकी गेहूं की निर्यात बिक्री की रिपोर्ट करेगी। व्यापारी युद्धग्रस्त यूक्रेन और काला सागर अनाज निर्यात क्षेत्र में सुर्खियों की निगरानी कर रहे थे। क्रेमलिन ने कहा कि जब काला सागर अनाज सौदे को नवीनीकृत करने की बात आती है तो रूस की सद्भावना अनिश्चित काल तक नहीं रह सकती है। एक दिन बाद राष्ट्रपति व्लादिमीर पुतिन ने ये कहा कि मॉस्को समझौते से वापस लेने पर विचार कर रहा था। बता दें कि बुधवार को यूरोपीय गेहूं दो प्रतिशत से अधिक गिर गया। सप्ताह में पहले दर्ज किए गए लाभ को मिटा दिया। अमेरिकी बाजारों में गिरावट और फ्रांस में शुष्क और गर्म मौसम के बारे में चिंता को कम किया गया। दो हज़ार बाईस तेईस सीजन के लिए यूक्रेन का अनाज निर्यात चौदह जून तक सैंतालीस दशमलव एक मिलियन टन रहा, जबकि पिछले साल सत्रह जून को यह सैंतालीस दशमलव आठ मिलियन टन था। मंत्रालय के आंकड़ों के मुताबिक बुधवार को दिखाया गया ये आंकड़ा। फार्म ऑफिस फ्रांस एग्रीमेर ने दो हज़ार बाईस तेईस सीजन में यूरोपीय संघ के बाहर फ्रांसीसी नरम गेहूं के निर्यात के लिए अपने मासिक पूर्वानुमान को एक लाख टन कम कर दिया था, जो अब दस दशमलव दो मिलियन टन है और अनुमानित कैरी ओवर को बारह एक लाख बीस हजार टन बढ़ा दिया है। कंसल्टेंसी ने कहा कि एग्रीटेल ने यूरोपीय संघ के सबसे बड़े अनाज उत्पादकों में एक में सूखे मई की फसल के बाद, यानी कि एक मई सूखे फसल के बाद की रोमानिया में इस साल की गेहूं की फसल के लिए अपने पूर्वानुमान में पंद्रह प्रतिशत की कटौती दर्ज की है। दोस्तों, Ajayastromoneyguru बयालीस commodities पर काम करके पूर्ण विश्लेषण के साथ आपको हर जानकारी देता है। किसी भी पेड जानकारी के लिए आप हमारे दिए हुए नंबर पर कॉल कर सकते हैं, हमसे संपर्क कर सकते हैं। और हाँ, हमारे चैनल को लाइक करना, सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें। नमस्कार।